नमस्कार CSK नीज में आप सबी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत सदोसाज होगे हैं दिन भर की जो फटाफाट बड़ी खबर निकल कह रही है कि करके जाने की दरसल देश बार में संक्रवितों के आकड़े के बारे में लाइवी स्टेटस आपको मंत्री निर्मला सीतरवन ने प्रवासी मजदूर किसानों और स्टीट बेंडर के लिए नव एलान किये हैं उसके बारे में भी बताएंगे आखिर क्या किसानों के लिए एलान किया इस बीच अगली बिग ब्रेकिंग पशिम मंगाल में हालात बेकाबु है तनाव पर माहौ और इंटरनेट किस्ते हुआ है 17 माई तक बंग कर दी गए जिहां पशिम मंगाल में मुख मंत्री ममता बनट जी के हाँ से निकल गया है पशिम मंगाल उसके बारे में भी आपको बताएंगे लेकिन इससे पहले बड़ी ख़बर जाने के जहां पर नेतनियाहू पांच्वी इससे बरबाद होने जा रहा सौधी अरब उसके बारे में भी आपको बताएंगे लेकिन इस बीच टूरा अफ ड्यूटी हमने जो कहा कि खोला खुली सेना में भरती होगी उसको लेकर भी बड़ी ख़बर आई है प्रथम चरण में 100 अधिकारी और 1000 जवान होंगे भरती इ बिस्तार से जहां पर उद्धाव ठाकरे समेट 9 लोगों ने विधान परश्यत की निर्विरोच चुनाओ को लेकर भी बड़ी ख़बर आई है एक एक करके बिस्तार से जाने के जहां पर आश्रेलिया को लेकर चीन बाउखलाया है आश्रोलिया के बाद जिसके बाद कई ब करके अपना समर्थनतर्स के दरसाल पहली बड़ी ख़बर निकल के आ रहे हैं आपको बता देश भर में संक्रमितों कहां कड़ा हुआ 78,000 को पार जी हां अब तक 78,000, 839 मामले सामने आ चुके हैं आपको बता दे कि आज दिल्ली में 472 मामले आए हैं जबकि रास्थान के ब चलते हैं अगले बड़ी खबल लेते हैं अपरवासी मजदूरों किसाने और स्टीट बेंडर्स के लिए नव बड़े अलान किये गए हैं चोटे किसानों के लिए कर्ज पर ब्याज में छूट की स्कीमी कीस माई तक के लिए बढ़ाई गये जी हां बितमंतरी निर्मला सीत किसानों को लिए कर्ज पर ब्याज में चोट की स्कीमी का तीस माई तक बढ़ाई गई है इस वीच आपको बता दे कि प्रवासी मजदूरों की बात करें तो मजदूरों के लिए सेल्टर होम की विवस्ता की जो सहरों लोग वेखार हैं उन्हें इसका फायदा मिलेगा लेक मजदूरी एक 182 रुपए से बढ़ा कर 200 रुपए कर दी गई है इस बीच जो प्रवासी मजदूर घर जा रहे हैं उनकी खास करके काम की बिवस्था अब उनके ग्राम पंचाइस से लेकर उनके जिले में ही की जाएगी तो ये एक बड़े पैमाने पर सभी राज्यों को दिस 400 मिलियन लोगों को मुफ्त खाद्यान की घोशना की भी बात कई है तो कुछ एक बड़े एलान किये गए हैं फिलाल हम चलते हैं लिए बड़ी कबर लेते हैं बंगाल में हुगली में दो पहच्छों में जड़ब के बाद तनाव का माहल इंटरनेट सेवा 17 मैं तक लिए ब दिफ्तारी बताई जा रही है तनाव के माहल को देखते हुए हुगली जिले इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं इंटरनेट पर रोक 17 मैं की साम 6 वह तक लागू रहेगी इस बीच पुलिस ने बुदवार को हिंसा ग्रस्त इलाकों का दोरा करने जा रहे हैं बीजे इसके मामले आने के बाद हिंसक जड़ते हुई उसके बाद तेलीनी पाड़ा में जड़प शुरू हुई इसके बाद काई अस्थानों पर हिंसक वारदाते शुरू हो गई हैं और यहां पर तो कही-कई ऐसे वीडियो वार रहे हैं जिसमें पुलिस प्रसासन भी विसे माई तक इंटरनेट बंद करनी पड़िये तो आप समझ सकते हैं कितने बड़े तरीके से ये संग प्रदाइक हिंसे दंग कराएगे हैं फिलाज चलतेगरी बड़ी कबरी जलाईल को लेकर बड़ी कबर निकल के आरे बेंजमीन नेतनियाहू पांची उबार बने प्रदान मंतरी गठ्थबंदन सरकार के साथ दोनों नेता भारत के हिसमर्थक जीहां कोरोना संकट के बीच एक अच्छी ख़बर निकल के आरे जहां पर बेंजमीन नेतनियाहू एक बार फिर से इजराइल के प्रदान मंतरी बन गए हैं नजदी की दोनों नेता हैं ऐसे में भारत के लिए भाविस में रणनीतिक और कोटनीतिक रूप से इसराइल के प्रदान मंतरी बेंजमीन नेतनियाओ का जीतना काफी सार्थक होगा और अच्छी ख़बर ये निकल के आई है फिला चलते हैं गली बड़ी ख़बर साओधी अरब पूरी तरीके से बरबादी की कगार पर कोरोना संक्रमट और तेल की गिरते कीमते से हालात बेका वो जी हां कोरोना संक्रमट की चलते दुनिया भर में लागडाउन की स्थिती है जिससे कच्छे तेल की मांग और दामों पर काफी बुर आसर डाला है कच्छी तेल की कीमतों में भारी गिराउट आई है और तेल पर निरभरता वाले देशों के हालात बुरी होती जा रही है साथी अरब की हालात काफी ज़्यादा खराब हो चले और उस घाटे में वरने के लिए वेल्यू एड़ेट टैक्स जैनि पांस से दस प्रिजदी के टैक्स 15 प्रिजदी तक कर दिया है इसके साथ ही वहाँ की जन्रता पर भी वहाँ जो ब्यापारी है तीस प्रिजदी टैक्स लगा दिया जा रहा है टैक्सों के जरिए अब खास करके अपनी अर्थव्यस्था को पट्री पे लाने की सौधी अरब कोशिस तो कर रहा है लेकिन कोरोना संक्रमाड अगर जादा दिन तक चलता है तो हालात बेकाबू हो जाएंगे और जो बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट है वो ना के वहल रुकेंगे बलकि वो कहीं न कहीं हम कह सकते हैं कि एक पैसे की बरबादी हो जाएगी और जो प्रोजेक्ट फसे हैं वो फसे के फसे ही रह सकते हैं क्योंकि बड़े पैमाने पे अर्थवस्ता कि संकर्ट सौधी अरब में भी आ चुकी है हम चलते हैं अगरी बड़ी खब टूर आफ ड्यूटी यानि प्रतम चरण में सौव अधिकारी और एक हजार जवान होंगे भरती जियां इसमें कई सोलियत भी मिलने वाले दरसल सेना में अब खुली भरती की बात करें तो टूर आफ ड्यूटी यानि तीन साल के लिए यु हैं जो बड़ी खबर निकल किया है उनमें माना जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट के तौर पर सौ अधिकारी वा एक हजार जवानों की पहले चरण में भरती की जाएगी आपको बता दें कि नागिरिकों में देश सेवा की भावना बढ़ाने के लिए आम लोगों को भारती से से जोडने के लिए टूर आफ ड्यूटी प्रस्ताव लाए गया इसके तहट आम आदमी तीन साल के लिए सेना में भरती हो सकेगा यानि खुली भरती होगी और आम आदमी कोई भी व्यक्ति सेना में अपनी सेवा दे सकेगा खासता और पर अधिकारी पाद के लिए प्रिज जगत में भी नवकरी करने की चांसस बढ़ेंगे और अगर आप खास करके सेना में तीन साल आगर आप अच्छी तड़ीके से काम किये राष्ट रही तो दे जहीत के लिए तो आपको उसमें और भी पदोनती की जा सकती है तो ये सब कुछ सेना देने वाली है तो जैसे जै प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की वो भी बताएं के लेकिन हम चलते हैं अगली बड़ी कबर भारतिय सेमा पर चीनी सीमा की हरकतों के पीछे है एक हजार कमपनियां जो की अब चीन की हांस से फिसलती दिखाए दे रेंजियां आपको बता दे कि जानकारों का मानना है कि इस तरीके से चीनी सैनको ने भारतिय सीमा पर जो हरकते कर रहा है उसके पीछे उसकी बाउखलाहट है दरसल पूरी दुनिया में उसकी साख डैमेज हो चुकी है कुछ लोगों का कहिना था कि पियो के को लेकर हो रहा है लेकिन दरसल ये पियो के को लेकर नहीं है ये तो है वो बहुखलाहट जो एक हजार कमपणिया चीन से भारत आने वाली है। आपको बता दे कि कोरोना वारस के बढ़ते संक्रमन के बीच चीन पे पूरी तरीकी से सभी लोगों की जो खास करकि उसकी गुड साख है वो खत्म हो चुकी है। लोगों का विश्वास उठ गया है। इस तरीके से परिशान करने की कोसिस कर रहा है। लेकिन साइद ये पता नहीं है कि इस देश में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हैं और ये परिशान होने वाले नहीं है। टार्चर करने से इनकी ताकात पांच गुना बढ़ती है। फिलाल हम चलते हैं अगली बड़ी इक संकट फिलाल टल गया है। मालू हो कि महराश की नौ विधान सभा परिशाशीटों के लिए चवदा प्रत्यासियों ने नमांकन दाखिल किया था। मंगलवार को नमांकन पत्रों की जाच की दोरान निर्दली अविधायक उम्मीद्वार सहवाज राठावर का नमांकन भरने के लिए किरण भी आख चुकी थिरिकी निविधी बीजेपी ने भी चार उम्मीद्वार उतारे थे सभी कि सभी नौ उम्मीद्वार नेर्विरों चुने जा चुके हैं तो ये महराश बड़ी कबर हम चलते हैं कि लिए बड़ी कबर आस्ट्रेलिया ने की कोरोना की इंतररश्ट ये जाच की मांग तो बॉखला गया चीन जी हां आपको वदा दी कि कोरोना वारस महामारी से पूरी दुनिया में अब तक तक तक्रीवन तीन लाख से जादा लोगों की महत हो चुकी है और वहीं लगों 42 से 43 लाख लोगों की अधिक संक्रमित हो गए है इसके ल अमेरिका ने खुलन खुला कहा आस्ट्रेलिया ने महांग की कि कोरोना वारस महामारी के इंतर राश्ट्रेलिया जांच होनी चाहिए आस्ट्रेलिया कि इस मांग से चीन बउखला गया और अब आस्ट्रेलिया को दवाने के लिए नहीं चाल चल दी है दरस्तर चीन ने ब्य आस्ट्रेलिया की ओर से कोरोना की जांच की मांग चीन को नागवार गुजरी इससे एक और चीजे कंफर्म होती है कि ये तो चीन से ही निकला है क्योंकि अगर कोई ब्यक्ति जांच से घबरा रहा है और जांच की बात करने वाले देशों को कुचलने की कोसिस कर रहा तो ये आसपष्ट समझा जा सकता है कि कही ने कहीं उसके पीछे उस कारे के पीछे उस पार्टिकुलर देश की साजी से तबीतना वाखला है तो हम समझ सकते हैं इस चीनी वायरस को लेकर लेकिन भारत में खुला चीनी वायरस तो आब इससे कहा जाएग एगा हम चलते हैं कि पूरी दिनिया में अब वायरस की वज़ा से संक्रमितों की संख्या 43 लाग को पार कर गई है WHO का कहना है कि अब इसमें कितना दिन लगेगा ये कह पाना मुश्किल है एसमें हमको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है कि कितना जादा सोसल डिस्टिंशिंग को मेंटेन किया जाए और मास्क लगा कर जादा तर निकले क्योंकि एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि मास्क लगाने से कोरोना संक्रमर्द बिल्कुल ना के बरावर फैलता है तो आप घर से निकले तो मास्क लगा कर निकले ना कि अपने लिए बलकि पूरे परिवार के लिए और इस देश के लिए हम सलते हैं कि लिए बड़ी ख़वर अपरेल में थोक महगाई दर में गिरावट इन चीजों की कीमतों में आई जबरजस्ट का मिजिया आपको बता दे कि एक अच्छी ख़वर आई भारत के लिए जहां पर खास करके थोक मुल लेंकन सुचकांग पर आधारित मुद्रा स्थीती के आँकड़े जारी किये गए सरकार ने बताए कि कोरोना महामारी के कारण लागो लॉकड़ाउन के वज़ा से आखड़ों को पूरी तरीके से संक्रमण संक्रहण नहीं पाया है लेकिन जो आकर ने निकल गया है उनमें यही है कि थोक महगाई दर्में जबर्जस्त गिरावट आई है जिससे सबजियों के दामों के साथ सतकाई ऐसे चीजे कुछ सस्ती देखने को मिल रही है फिलाल चलते हैं अगली बड़ी खबर आपको बता दे कि कॉंग्रेस में सामिल पूर्ब जजज ने दी नीरव मोधी पच्च में गवाई भाजपाने राहूल गांधी को घेरा जी हां बाजपान इस मामले में कॉंग्रेस और राहूल गांधी को निशाने पर लिया है उनके कहना है कि आज कॉंग्रेस पार्टी नीरव मोधी को बचाते हैं और भारत में दूसरी तरीके से अफवाफ हलाते हैं तो कॉंगरस पार्टी पूरी तरीके से एक्सपोज हो गए हैं और वीजेपी ने इस पर जम कर निसाना साधार राउल गांदी से सवाल पूचा है कि आखिर बताएं कि नीरो मोधी क्यों बचाया जा रहा है तो ये एक बड़ी खबर निकल के आई है फिलाल हम चलते हैं अगली बड़ी खबर लेते हैं जहां पर आपको बता दे कि बीक ब्रैकिंग नियूज निकल के आ रहे है जहां पर राश्पती एक साल तक अपने बेतन का 30 फीजदी हिस्सा करेंगे दान सजावाट और खाने के मैन्नियू में भी कटवती की गई है जहां राश्पती रामनात को बिनने कोरोना संकट को देखते हुए अपने बेतन का 30 फीजदी हिस्सा का एक साल दान देने का फैसला किया मार्ज का बेतन उनने पूरा दान दे दिया था इसकला राश्पती भौन के अन्ने खर्चों में भी कटवती की गितो एक बड़ी ख़बर पीम के एर में दान किया गया फिलाल बड़ी ख़बर में इतना है लेकिन दुनिया भर के जो आंखडे निकल के रेक नजर की बात कर कर गया जी यह 43,47,000 लोग संक्रिमित हो गए जबकि मृत्यों की संख्या 2,97,000 को पार कर गए यह करीब 3,00,000 लोगों की मौत हो गई है जबकि अमेरिकिया में 14,21,000 कंफर्म की से जा चुके तो 84,000 लोगों की मौत हो गई है इस्पेन में भी 2,77,000 केसे तो रसिया में भी जबड़ जस्त आंकड़े बढ़ रहे हैं 2,52,000 हो गए हैं युनाइटेट की इंगड़म की बात करें तो 23,000 केसे जबकि इटली में भी 2,22,000 तो वहीं तुर्की में भी 1,43,000 जर्मिनी में 1,44,000 मामले तो हैं यह तो फिलाल बड़ी खबरों में इतना ही दोस्तों लेकिन आपको बता दे कि आज क्या है आज 26 संभाजी महराज मराठा संभाज के एक हिंदू सेर की बात करें जिनोंने औरंग जेब से लोहा लिया औरंग जेब की पूरी नियू हिला के रख दी औरंग जेब का संभाज तहस नहस कर दिया और जो जो कबजा औरंग जेब में छेतर म जिसके आज जन्म जैनती जिनकी है तो इनको दिल से हम नमन करते हैं 14 माई 1657 के पैदा हुए थे तो इनके लिए नमन दिल से है दोस्तों इसी के साथ बड़ी खबरों में इतना है लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आ है तो लाइक करें शेयर करें कमेन के माद ध्यम सब्सक्राइब देना ना भूले फिलाल इस वीडियो में तरह जैहिन वंदे मात्रम